देसी जुगाड़ से किसान ने तैयार कर दी मशीन, धान की फसल झाड़ने के आएगी काम। सत्यवान ने एक पुरानी थ्रेसर मशीन को खरीदा। इस मशीन के अंदर के सभी पार्टी निकाल दिए। उसके बाद ऐसे उपकरण तैयार करवाए जिससे धान की फसल की आसानी से झड़ाई हो सके। सोनीपत किसानों फार्मर्स के सामने धान की फसल की झड़ाई को लेकर अक्सर चुनौती बनी रहती है। किसान धान की कटाई व झड़ाई के लिए श्रमिकों वर्कर्स पर आश्रित रहते हैं। कुछ अरसे से श्रमिकों की कमी बनी हुई है, जिससे किसानों की परेशानी बढ़ती जा रही है। गोहाना गोहाना के गांव सैनीपुरा के रहने वाले किसान सत्यवान ने इसी परेशानी का हल निकालने के लिए उसने देसी जुगाड़ से धान की फसल झाड़ने की मशीन ही तैयार कर दी है। इस मशीन से जहां धान की फसल आसानी से झड़ जाती है, वहीं पूरी पराली अलग निकल जाती है। इस मशीन के इस्तेमाल करने के बाद किसानों को अपने खेतों में पराली जलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसान सत्यवान इस मशीन को और आधुनिक बनाना चाहता है, जिसके लिए वह लगातार प्रयास कर रहा है। किसान सत्यवान ने बताया, उनके पास खुद की चार एकड़ जमीन है। करीब आठ साल पहले उसने मैकेनिक का काम आसानी से झड़ाई हो सके। सोनीपत किसानों फार्मर्स के सामने धान की फसल की झड़ाई को लेकर अक्सर चुनौती बनी रहती है। किसान धान की कटाई व झड़ाई के लिए श्रमिकों वर्कर्स पर आश्रित रहते हैं। कुछ अरसे से श्रमिकों की कमी बनी हुई है, जिससे किसानों की परेशानी बढ़ती जा रही है। गोहाना गोहाना के गांव सैनीपुरा के रहने वाले किसान सत्यवान ने इसी परेशानी का हल निकालने के लिए उसने देसी जुगाड़ से धान की फसल झाड़ने की मशीन ही तैयार कर दी है। इस मशीन से जहां धान की फसल आसानी से झड़ जाती है, वहीं पूरी पराली अलग निकल जाती है। इस मशीन के इस्तेमाल करने के बाद किसानों को अपने खेतों में पराली जलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। किसान सत्यवान इस मशीन को और आधुनिक बनाना चाहता है, जिसके लिए वह लगातार प्रयास कर रहा है। किसान सत्यवान ने बताया, उनके पास खुद की चार एकड़ जमीन है। करीब आठ साल पहले उसने मैकेनिक का काम मिली है। सत्यवान ने ऐसी मशीन को तैयार किया है जिससे धान की कटी हुई फसल की आसानी से झड़ाई हो सकती है। खास बात यह है कि हाथ से फसल की झड़ाई की तुलना में इस मशीन में बहुत कम समय तो लगता ही है, साथ में श्रमिकों की भी कम जरूरत पड़ती है। चार लाख रुपए तक आया खर्चा। सामान्य तौर पर एक एकड़ की धान की कटी फसल को आठ दस श्रमिक करीब तीन घंटे में झाड़ते हैं, लेकिन इस मशीन से तीन मजदूरों की सहायता से एक एकड़ की फसल की झड़ाई एक घंटे में हो जाती है।
मशीन धान को झाड़कर पराली अलग कर देती है। किसान के अनुसार वह इस मशीन पर अब तक करीब चार लाख रुपए खर्च कर चुका है। मशीन को आधुनिक रूप देने के लिए इतने ही पैसे और खर्च होंगे। अभी जारी है मशीन पर काम। जब यह मशीन पूरी तरह से तैयार हो जाएगी तब इससे झड़ाई के साथ ही पराली की कटाई भी हो सकेगी। सत्यवान लगातार इसको लेकर लगातार प्रयास करता आ रहा है और इसे और बेहतर बनाने के लिए सत्यवान ने बैंक में अपनी जमीन को गिरवी रखकर लोन भी लिया है। अभी जारी है मशीन पर काम। जब यह मशीन पूरी तरह से तैयार हो जाएगी तब इससे झड़ाई के साथ ही पराली की कटाई भी हो सकेगी। सत्यवान लगातार इसको लेकर लगातार प्रयास करता आ रहा है और इसे और बेहतर बनाने के लिए सत्यवान ने बैंक में अपनी जमीन को गिरवी रखकर लोन भी लिया है। पराली को जलाने की समस्या भी होगी दूर। सत्यवान का दावा है कि इसे आने वाले समय में किसानों को बहुत फायदा होगा और पराली को जलाने वाली समस्या भी दूर होगी। लेकिन सत्यवान अब सरकार से इस उम्मीद में है सरकार उसकी कुछ मदद करे ताकि वो इसे और बेहतर बनाकर हरियाणा के अलावा पंजाब और यू पी के किसानों के लिए इस मशीन को तैयार कर सके, ताकि किसानों को पराली जलाने की समस्या के साथ साथ श्रमिक की समस्या से न जूझना पड़े। ये भी पड़े।
अगर जो आप इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को भी लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के।